Hello everyone, सबसे पहले मैं आपको clear कर देना चाहता हूँ कि यह कोई news channel नहीं है and इस channel पर मैं, इस channel का नाम है Jazz Life and मेरा नाम है Jatin so मेरी life से related जो चीजे होती हैं, मैं कुछ चीज परचेस करता हूँ या जो भी होती है, इस type से मैं चीजे यहां पर post करता हूँ, videos post करता हूँ लेकिन आज वाला जो video है वो काफी different है, लेकिन मेरी life से जो related होती है चीजे यहां पर मैं post करता हूँ and यह भी जो incident हुआ है, यह भी मेरी life से related ही है and इसको आप लोगों की साथ share करना बहुत ही जादा important है, यह जो अभी आप आगे देखने वाले हो काफी अब आप देख लेना, आपने title तो पढ़ लिया है, thumbnail भी आपने देख लिया है so थोड़ी सी चीजे मैं आपको यहां पर बता देता हूँ जैसा कि आप सब को पता होगा कि lockdown का time है अभी and lockdown वैसे तो almost खुली गया है, लेकिन जो पहले, March में lockdown लगा था उससे जो में तक हमारे इंडिया की हलत हुई है, वो काफी, आप सबी को पता है कि जो daily wages worker थे, उनको काफी जादा उन लोगों ने जहला है, job सब बहुत लोगों की गई है सब की नी बहुत लोगों की jobs गई है, काफी जादा जो economy है, वो down हुई है सो यार, इस case में क्या है, crime rate हमारे जो इंडिया का है, वो automatically बढ़ेगा क्योंकि जब लोगों के पास नहीं होगा कुछ खाने को, नहीं होगा अपने families के लिए सो यार, उनको ये सब काम करना पड़ेगा, गलत है ये काम, लेकिन क्या कर सकते हैं एक चीज और मैं आप पर सब के लिए नहीं बोल रहा हूँ, कुछ जो थोड़े से वैसे लोग होते हैं, वो सब ये काम करते हैं सबसे पहले मैं आपको शेयर करता हूँ, मैंने Facebook पर देखा था एक post जहां पर डेली में एक जगा है, जंगपुरा सो वहाँ पर आपको मैं कुछ फोटोस दिखाता हूँ, आप खुद देखना, यह हैं फोटोस आपके सामने, यहाँ पर चोरों ने क्या किया है कि जो गाडियां खड़ी हुई थी उसके टायर्स निकाल लिए और टायर्स की मतलब इटे नीचे लगा दी और टायर्स निकाल सीसी टीवी में हमारे घर के पास भी था, सो वह सीसी टीवी फुटेज आप अब अपने स्क्रीन पर देख सकते हो झाल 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 यहां पर आपने सीसी टीवी फुटेज में जो देखा है, यहां पर हमारी सुसाइटी में भी चार से पांच घरों में चोरिया हुई है यह नहीं पता क्या-क्या चुराया है उन्होंने यह सब मेरे को नहीं पड़ता लेकिन जो सुसाइटी ने इमेल करी थी पुलिस को उसमें तीन फ्लैट नंबर्स थे और बाद में पता चला था जब और देखा था तो काफी घर खाली थे तो वहां पे भी एक-दो घर और निक पता चलता है कि क्या में इस मतलब आपके दिमाग पैसर पड़ता है और क्या आपके ओपर असर पड़ता है इन फैक जो यह आपने CCTV फुटेज देखी ती यह हमारे जस्ट नीचे की है बहुतर लगा था लेकिन आप क्या कर सकते हैं बस यह है कि आपको यही अवेर करना चा यहाँ पर क्राइम रेट बढ़ेगा और सिरफ इंडिया की बात नहीं है बहुत कंट्रीज में भी इन फैक्ट यूएस में भी जब लॉक्डाउन वगेरा लगाया गया था सो वहाँ पर आम्स की जो गन्स और आम्स वगेरा होता है उसकी जो सेल है वो काफी बढ़ गई थ है कि जादा क्राइम बढ़ने वाला है वहाँ पर इत्ते लॉस नहीं है इंडिया में है तो इंडिया में तो इत्ती सेल नहीं बढ़ी या ऐसी कोई न्यूज में नहीं पड़ी लेकिन थोड़ा बहुत क्राइम तो बढ़ेगा सो प्लीज सेफ रखना अपने आपको और अगर कुछ बाते अच्छी लगे हों तो लाइक कर देना आज के लिए ताई मिलता हूं नेक्स वेडियो में